भौमवती अमावस्या 2021। अब क्या है ये भौमवती का रहस्य, ये भी बताएंगे। साथ ही साथ अमावस्या के दिन कर्ज मुक्ति पाने के लिए क्या उपाय करेंगे और खास करके इस भौमवती अमावस्या 2021 के दिन जो कि मई में है, कैसे आप कर्ज से मुक्ति पा सकेंगे, ये बताएंगे पूर्णतः इस वीडियो में। यदि आप गले गले तक कर्ज में डूबे हुए हैं, कर्ज उतरने की बजाय दिनों दिन बढ़ता जा रहा है, लाख प्रयास के बाद भी पैसों की आवक नहीं हो पा रही है, आपके कार्य में तरक्की नहीं हो रही है, तो इसके लिए ये एक अचूक दिन है और वो है भौमवती अमावस्या का दिन। वैशाख जैसे पुण्यादि महीने में भौमवती अमावस्या का शुभ संयोग बन रहा है। 11 मई 2021 को है। इस बार इस दिन कर्ज मुक्ति और आर्थिक समृद्धि के कुछ विशेष उपाय करेंगे तो आपको तुरंत लाभ होगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। अमावस्या प्रत्येक महीने में आती है, लेकिन जब ये सोमवार या फिर मंगलवार या फिर शनिवार को आती है तो विशेष संयोग वाली बन जाती है। सोमवार को सोमवती अमावस्या कहते हैं, सुना होगा आपने। आप में से कितने लोग जानते हैं सोमवती अमावस्या किसे कहते हैं, भौमवती अमावस्या किसे कहते हैं, आप कमेंट करके जरूर बताइए। और shani amavasya, जी हाँ, तो मंगलवार को भौमवती अमावस्या कहा जाता है, वहीं शनिवार को शनैश्चरी अमावस्या कहा जाता है। इनमें से मंगलवार को आने वाली भौमवती अमावस्या आर्थिक संकटों से छुटकारा दिलाने वाली मानी जाती है। इस बार की भौमवती अमावस्या के दिन भरणी नक्षत्र और सौभाग्य योग बन रहा है। साथ ही साथ चंद्रमा भी मंगल की ही राशि मेष में गोचर कर रहे हैं, इसीलिए ये दिन और भी शुभ हो गया है। आइए जानते हैं कुछ विशेष उपाय जिन्हें करके आप सुखी और समृद्ध जीवन अपना व्यतीत कर सकते हैं, आपको जीवन में लाभ होगा, वो लाभ प्राप्त कर सकते हैं। भौमवती अमावस्या के दिन सबसे पहले सूर्योदय के समय तांबे के कलश में शुद्ध जल भरिए, इसमें लाल चंदन का पाउडर और गुड़हल का फूल डालिए और सूर्य के 12 नामों को उच्चारित कीजिए, यानी कि उनका उच्चारण कीजिए और सूर्य देव को जल अर्पित कीजिए। इससे साइंटिफिकली भी आपको फायदा होता है, बीमारियों से आप बचे रहते हैं। भौमवती अमावस्या के दिन तांबे का त्रिकोण मंगल यंत्र घर में स्थापित कीजिए और नित्य इसकी पूजा कीजिए। मंगल स्तोत्र का पाठ कीजिए और यंत्र पर लाल चंदन का तिलक कीजिए। इससे शीघ्र ही पैसों की आवक शुरू हो जाएगी। श्री गणेश ऋण मोचक मंगल स्तोत्र के 51 पाठ कीजिए। गणेश जी को बूंदी के लड्डू का नैवेद्य लगाइए, कर्ज के मुक्ति से जो है वो मार्ग खुल जाएगा, यानी कि कर्ज से मुक्ति पा सकेंगे। भौमवती अमावस्या के दिन लाल चंदन की माला धारण कीजिए। अर्थ से जुड़ा हुआ जो भी काम आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। ध्यान रखिएगा, भौम मतलब मंगलवार का दिन। मंगलवार के दिन लाल चंदन की माला धारण करना आपके पैसे की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए शुभ होता है। इस दिन श्री यंत्र का विधिवत पूजन करके श्री सूक्त का पाठ कीजिए, पैसों की आवक इससे प्रारंभ हो जाती है। इस बार सौभाग्य योग और मेष राशि का चंद्र होने से ये सभी लाभ आपको तुरंत मिलेंगे, तुरंत ही फलीभूत होगा। तो इसमें से जो उपाय आपको आसान लगे वो उपाय कर सकते हैं और आप चाहें तो अमावस्या के दिन तर्पण भी किया जाता है, उसके बारे में हमने दूसरे वीडियो में बताया है इसी चैनल पर, वो वीडियो भी देखिए कि पितरों का तर्पण कैसे करेंगे, क्योंकि पितृ भी नाराज होते हैं तो जीवन में सफलता नहीं मिल पाती है। तो पितरों को नाराज होने से कैसे आप बचा सकते हैं और इस दिन क्या उपाय करेंगे वो जरूर देखिए। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएँ नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। ये वीडियो आप सभी jiwanjinekiklaspiritual चैनल के माध्यम से देख रहे हैं। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए हमारे साथ बने रहिए। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में। अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, कोई अगला टॉपिक कौन सा जानना चाहते हैं, लिख करके कमेंट करेंगे तो मुझे खुशी होगी। अगला टॉपिक आप सभी के उस सजेशन के अकॉर्डिंग लेकर के आएंगे, तो अपना कीमती सुझाव जरूर कमेंट्स के माध्यम से दीजिए, मुझे खुशी होगी। विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। जाते जाते प्रेम से बोलिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।